हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं Pankaj अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं difference between this and it, यानी कि आज हम लोग इट और दिस के बीच डिफरेंस को समझने वाले हैं। चलिए हम लोग समझते हैं इट और दिस के बीच क्या अंतर है। चलिए हम लोग देखते हैं इट और दिस के बीच में क्या डिफरेंस है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, दिस का जो हिंदी मतलब होता है वो होता है यह, और इट का जो हिंदी मतलब होता है वो भी होता है यह। तो यानी कि दोनों के मतलब तो सेम है, दोनों का अर्थ तो सेम है, तो कहाँ पर हम लोग इट का यूज करेंगे, कहाँ पर हम लोग दिस का यूज करेंगे, चलिए हम लोग इस चीज को समझते हैं। चलिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं दिस का यूज कहाँ होता है। दिस का यूज फॉर अ पर्सन, जैसे कोई व्यक्ति है, उस व्यक्ति के नाम, पहचान, उसका परिचय या फिर समीपता का बोध कराने के लिए होता है। किस चीज का? समीपता का बोध कराने के लिए होता है। समझिए, जैसे यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, यहाँ पर या फिर कोई व्यक्ति खड़ा है इस तरह से, और इसके पास कोई ऐसे बुक रखी गई है, इस व्यक्ति के पास आप लोग समझिए कोई ऐसे बुक रखी गई है, समझिए जैसे इसके पास कोई बुक रखी गई, हमने क्या कहा, हमने कहा this is a book, यानी कि यह एक किताब है। तो यह एक किताब है, इससे क्या प्रतीत हो रहा है, किताब हमारे पास ही में है, किताब हमारे पास ही है। तो इस तरह से समीपता का बोध कराने के लिए दिस का यूज होता है। किसका यूज होता है? दिस का। या फिर this is All India Radio. अब जैसे आ, कोई चीज है, ऑल इंडिया रेडियो यहाँ पे है, हमने कहा this is All India Radio, यानी कि ये जो है ये ऑल इंडिया रेडियो है। इस तरह से हम लोग दिस का यूज करते हैं। अब हम लोग इट के यूजेस को बात लेकर के बात करते हैं, इट का प्रयोग कहाँ होता है। चलिए हम लोग देखते हैं इट का प्रयोग कहाँ होता है। इट का जो यूज है प्राकृतिक घटनाओं, तो प्राकृतिक घटनाएं में कौन-कौन सी घटनाएं आती हैं, जैसे टाइम हो गया, जैसे टाइम हो गया, वीदर हो गया यानी कि मौसम, टाइम, वीदर, टेम्परेचर, क्या हो गया, टेम्परेचर, ईटीसी, ये सब कैसी घटनाएं होती हैं, प्राकृतिक घटनाएं। अब जो प्राकृतिक घटनाएं हैं इनको एक्सप्रेस करने के लिए इट का यूज होता है। जैसे हमने कहा इट इज समर, यह गर्मी है, इट इज समर गर्मी है, तो इसके लिए इट का यूज किया गया। समर को एक्सप्रेस करने के लिए इट का यूज किया गया। इट इज नाइट, यह रात है, तो इस तरह से इट का यूज होता है।
चलिए हम लोग देखते हैं फिर से दिस के यूजेज को। दिस का यूज और कहाँ पर होता है। अब जैसे कोई इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, कोई प्रश्नवाचक सेंटेंस है, ऐसा सेंटेंस जिसमें प्रश्न पूछने का काम होता है, अगर ऐसा सेंटेंस है तो इसमें नाम परिचय जानने के लिए, यानी कि नाम क्या है, परिचय क्या है, इस चीज को जानने के लिए दिस का यूज होता है। जैसे हमने कहा व्हाट इज दिस, यह क्या है, या फिर व्हाट इज दिस, यह क्या है, इस तरह से हम लोग बात करते हैं। और इधर अगर हम लोग देखें तो नाम परिचय जानने के लिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में इट का प्रयोग नहीं होता है। अगर आप लोग किसी व्यक्ति से पूछ रहे हो, किसी बंदे से पूछ रहे हो व्हाट इज इट, सॉरी, अगर आप लोग किसी से पूछ रहे हो व्हाट इज इट, तो ये आपका जो सेंटेंस होगा वो इनकरेक्ट होगा। तो इस तरह से हमने जाना कि दिस और इट के बीच में डिफरेंस क्या होता है, जबकि दोनों का मतलब सेम है। तो इस तरह से आज की क्लास में हमने सीखा दिस तथा इट के यूज, यूजेस के बारे में और इनके बीच हमने अंतर को समझा। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए और देखते रहिए Agra Hari Academy की सारी वीडियोस को और अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। चलिए, थैंक यू।